दोस्तों इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आप google pay में अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, वो भी ओनली दो मिनट के अंदर। और अकाउंट बनाने के बाद किस तरह से google pay ऐप का यूज़ करेंगे आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करने के लिए, इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं। अगर आप google pay में अकाउंट बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको एक बार कंप्लीट वॉच करनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
दोस्तों google pay में नया अकाउंट बनाने के लिए आपको प्ले स्टोर पे आना है, सर्च कर लेना है google pay और ये ऐप आपके सामने आएगा। यहाँ से अपने मोबाइल फ़ोन में इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे और ऐप को ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको एंटर करना होगा अपना मोबाइल नंबर। अब मोबाइल नंबर यहाँ दोस्तों आप वो एंटर करेंगे जो आपका बैंक अकाउंट से लिंक है, इस बात का ध्यान आप रखें। उसके बाद क्लिक करेंगे आप कंटिन्यू पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ आपको अपनी एक ईमेल आईडी सेलेक्ट करनी है, जो भी ईमेल आईडी के साथ अपना अकाउंट आप google pay में बनाना चाहते हैं वो ईमेल आईडी आप सिलेक्ट कर लेंगे और क्लिक करेंगे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर दोस्तों वेरीफाई किया जाएगा। मोबाइल नंबर वेरीफाई करने के लिए आपके पास ओटीपी आती है, वो आपके यहाँ पर एंटर होने के बाद सबमिट हो जाती है। उसके बाद ये इंटरफेस दोस्तों आपके सामने आ जाएगा। दोस्तों google pay में अकाउंट बनाने के लिए आपको ऐड करना होगा बैंक अकाउंट, और बैंक अकाउंट ऐड होते ही दोस्तों आपका पिचानवे परसेंट काम google pay में अकाउंट बनाने का कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है ऐड बैंक अकाउंट, बस यहाँ हमें क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों अपना बैंक अकाउंट हमें यहाँ पर सर्च करना है जिस बैंक में हमारा अकाउंट है। जैसे कि अगर आपका बैंक अकाउंट है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में तो ये नाम सर्च करना है। अगर आपका bank account H D F C bank में है तो ये नाम आप सर्च कर लेंगे। बैंक आपके सामने दोस्तों आ जाएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये इंटरफेस आपके सामने आएगा और आपका मोबाइल नंबर यहाँ शो हो जाएगा। अगर ये मोबाइल नंबर आपका दोस्तों आपके बैंक अकाउंट से लिंक है तो बस क्लिक कर देंगे आप कंटिन्यू पे। उसके बाद परमिशन को आप अलाउ पे क्लिक अगर अलाउ कर देंगे। अब यहाँ आपको ध्यान से देखना है दोस्तों, आपका जो ये मोबाइल नंबर है, ये मोबाइल नंबर आपका सिम वन में है या फिर आपका सिम टू में है, ये आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे वेरीफाई करने के लिए। अब यहाँ फिर से परमिशन को अलाउ करना है मैसेज की। उसके बाद आपके सामने ये इंटरफेस आएगा और आपके मोबाइल नंबर पर एक एसएमएस सेंड किया जाएगा वेरीफाई करने के लिए। और अगर आपके सामने दोस्तों ये इंटरफेस आ जाता है तो चिंता की कोई बात नहीं। इसका मतलब दोस्तों ये है कि जिस मोबाइल नंबर का यूज़ कर आप अपना अकाउंट बना रहे हैं उसमें नेट आपका ओपन नहीं है, आपने सिम टू में नेट ओपन कर रखा है, यानी किसी और मोबाइल नंबर का आपने नेट खोल रखा है और अकाउंट आप बना रहे हैं अपने इस नंबर से। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों। अगर इस नंबर से अपना अकाउंट आप बना रहे हैं तो इसी नंबर में जो आपका इंटरनेट है उसे ओपन कर लें और सिम वन में सेलेक्ट कर लें, या फिर किसी का हॉटस्पॉट ओपन कराकर आप वाईफाई कनेक्ट कर लें, उससे भी काम बन जाएगा। तो ये सब मैंने आपको बताने के लिए दिखाया है। तो क्लिक करते हैं रेटरी पे और मैंने सिम वन में नेट कनेक्ट कर लिया दोस्तों अपना, और मैंने अपना बैंक अकाउंट भी यहाँ पर सक्सेसफुल ऐड कर लिया है। अब हमें करना क्या है दोस्तों, सेटअप करना है अपना एक यूपीआई नंबर। उसके लिए क्लिक करेंगे सेटअप यूपीआई नंबर पे, या क्लिक करने के बाद दोस्तों हमारा जो यूपीआई नंबर है वो सेटअप हो जाएगा। अब ध्यान एक बात का दोस्तों हमें रखना है, हमारा यूपीआई नंबर वही यहाँ पर सेटअप होगा दोस्तों जो हमारा पेटीएम में या फिर फ़ोनपे में है।
तो कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और फिर से हमारे पास एक एसएमएस सेंड किया जाएगा। अब यहाँ पर भी दोस्तों आप देख पाएंगे हमारे पास फिर से एक एसएमएस सेंड किया गया है और जो पिन हमारा पेटीएम का, जो फ़ोनपे का है, वही पिन सेट होगा। उसके लिए क्लिक करें कंटिन्यू पे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फिर से हमारे पास एक रिक्वेस्ट सेंड की जाएगी और हमारा जो अकाउंट है google pay में वो बन जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों अगर हमें किसी को पेमेंट करना होगा, चाहे एक रुपये का हो चाहे कितना का पेमेंट हो, तो उस पेमेंट को करने के लिए हमें अपना एक पिन एंटर करना होता है। अब पिन हम वही एंटर करेंगे जो हमारा फ़ोनपे में है, जो google pay में है, वही सेम पिन दोस्तों यहाँ पर भी क्रिएट हो चुका है। और दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि अगर आपका अकाउंट अभी तक ना google pay में है, ना फ़ोनपे में, ना पेटीएम में है, तो आप अपना अकाउंट अगर बनाएंगे तो आपको डेबिट कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। और डेबिट कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो आप आधार कार्ड से भी अपने अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस कंप्लीट कर पाएंगे। इसकी ज़रूरत दोस्तों आपको पड़ती है अपना यूपीआई पिन सेट करते समय। करना क्या होता है, डेबिट कार्ड के लास्ट के छः नंबर एंटर करने होते हैं, मंथ और ईयर एंटर करना होता है और प्रोसेस पे क्लिक करना होता है और आपका यूपीआई पिन सेट हो जाएगा जो भी आप रखना चाहेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो इसका यूज़ करके भी दोस्तों आप कर सकते हैं ये सभी काम और अपना अकाउंट आप google pay में बना सकते हैं। कितना आसान है दोस्तों अभी के टाइम में google pay में अपना अकाउंट बनाना। और इस अकाउंट की मदद से अब अगर आपको किसी को पेमेंट करना है तो आप वो सब यहाँ से दोस्तों कर पाएंगे। अपने बैंक का बैलेंस भी आप यहाँ से ही चेक कर पाएंगे। सारे ऑप्शन दोस्तों आप सभी को देखने को मिल जाएंगे। जैसे कि दोस्तों अगर आपको किसी को पैसा पे करना है, अगर करना है मोबाइल नंबर पे तो क्लिक करेंगे आप सिंपली पे फ़ोन नंबर पे, या क्लिक करने के बाद उसका बस मोबाइल नंबर आप ऊपर एंटर कराएंगे और पेमेंट कर देंगे अपना पिन एंटर करने के बाद। अगर किसी को क्यूआर कोड स्कैन अगर पेमेंट करना है तो ये रहा स्कैन क्यूआर कोड का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों परमिशन अलाउ कर देंगे और कैमरा स्टार्ट हो जाएगा। अब क्यूआर कोड स्कैन का अगर आप पेमेंट यहाँ से कर सकते हैं जितना भी आप जिसके भी करना चाहते हैं। बाकी आपको बैंक का बैलेंस चेक करना है और कुछ काम करना है, ये सारे ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पर ही दोस्तों मिल जाएंगे। मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया है कि आप google pay में अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं। अकाउंट अगर आपका बन गया है तो नीचे comment कर दोस्तों जरूर बताएं, क्योंकि आपके comment देखने के बाद और भी यूज़र हैं जो वीडियो कंप्लीट देखेंगे और अपना अकाउंट सक्सेसफुल बना लेंगे। क्योंकि बहुत सारे यूज़र दोस्तों ऐसे होते हैं जो सिर्फ comment पर ही विश्वास करते हैं, तो इस वजह से आप अपना comment करना बिल्कुल ना भूलें अगर आपका अकाउंट दोस्तों बन गया है। तो चलिए अब मिलते हैं फिर आपसे फिर से किसी नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।